सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और घर पे मन से पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं KUMARI PRIYANKA आ गई हूँ कक्षा तीन की HINDI लेकर। बच्चों, आज हम सभी पाठ तीन के जो भी बचे हुए प्रश्न हैं उन्हें पूर्ण करेंगे। तो आइए प्रारंभ करते हैं। बच्चों, आज का प्रश्न है हमारा दम लगा के हईशा। पेज नंबर ट्वेंटी फोर में ये प्रश्न दिया गया है, ठीक है। रस्साकसी के खेल में दो टोलियों के बीच खूब खींचातानी होती है। आपने देखा होगा जो रस्साकसी का खेल होता है उसमें दो टोलियाँ होती हैं, है ना, और दोनों के बीच खूब खींचातानी होती है। तो बच्चों, आपको कुछ और खेलों के नाम लिखने हैं जिनमें दो टोलियाँ खेलती हैं, यानी जिसमें दो टीम होती है, ठीक है। तो बड़ा ही आसान सा ये प्रश्न है, आपको कुछ और खेलों के नाम लिखने हैं जिसमें दो टोलियाँ खेलती हैं। तो इसका उत्तर क्या-क्या हो जाएगा बच्चों? इसका उत्तर हो जाएगा क्रिकेट, है ना, फुटबॉल, हॉकी, कबड्डी और भी कई सारे ऐसे गेम्स हैं, है ना, जैसे कि खो खो, है ना। तो बहुत सारे ऐसे गेम्स हैं, आप लिख सकते हैं। आपको किन्हीं चार खेल का नाम लिखना है जिसमें दो टोलियाँ खेलती हैं, जैसे क्रिकेट, है ना, उसके बाद फुटबॉल, हॉकी एंड कबड्डी, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है बच्चों। अगला प्रश्न है साफ सफाई, यानी घर में सफाई करने के लिए किन-किन चीज़ों का इस्तेमाल होता है, ये आपको लिखना है, ठीक है। तो घर की सफाई करने के लिए बच्चों झाड़ू, है ना, पानी, फिनाइल, वाइपर आदि का प्रयोग होता है। आपने देखा होगा कि घर में जब भी सफाई की जाती है तो उसमें झाड़ू का प्रयोग होता है, है ना, पानी का प्रयोग होता है, फिनाइल का प्रयोग होता है, वाइपर का प्रयोग होता है जिससे फर्श वगैरह को साफ़ किया जाता है, है ना। तो आप लिखेंगे कि घर की सफाई के लिए झाड़ू, पानी, फिनाइल, वाइपर आदि का प्रयोग होता है। अब जो अगला प्रश्न है बच्चों वो हम अगली कक्षा में करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, keep study. Thank you so much.